नमस्कार, Arunachal Samachar में आपका स्वागत है। मैं हूं यारमता सिंह आंगू। आइए बुलेटिन में सबसे पहले देखते हैं मुख्य समाचार। चीन की सेना PLA ने अरुणाचली युवक मिराम तारोन को अरुणाचल प्रदेश की वाचा दमाई इंटरेक्शन पॉइंट पर भारतीय सेना को सौंपा। केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने कहा, भारतीय सेना तारोन के स्वास्थ्य की जांच सहित जरूरी प्रक्रिया को कर रही पूरा। आईटीबीपी के पूर्वोत्तर सीमांत मुख्यालय के आईजी श्याम मेहरोत्रा ने ईटानगर में मुख्यमंत्री पेमा खांडू से की मुलाकात। बैठक के दौरान सैन्य बलों में अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश की युवाओं की भर्ती को प्राथमिकता देने पर हुई चर्चा। देश में बुधवार को कोविड के तीन लाख छह हजार तीन सौ सत्तावन मरीज हुए स्वस्थ। अरुणाचल में कोविड की तीसरी लहर में रिकॉर्ड तीन सौ अड़तालीस रोगी हुए स्वस्थ। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा, विश्व भर में कोविड के छह करोड़ अस्सी लाख सक्रिय मामले। चीन की सेना PLA ने अरुणाचली युवक मिराम तारोन को भारतीय सेना को सौंप दिया है। केंद्रीय कानून मंत्री किरण रिजिजू ने आज अपने एक ट्वीट में ये जानकारी देते हुए कहा कि PLA ने अरुणाचल प्रदेश के वाचा दमाई इंटरैक्शन पॉइंट पर तारोन को भारतीय सेना को सौंपा। उन्होंने बताया कि सेना तारोन के स्वास्थ्य जांच सहित जरूरी प्रक्रियाओं को पूरी कर रही है। श्री रिजिजू ने कहा कि भारतीय युवक की सुरक्षित वापसी के लिए सेना का PLA के साथ किए गए प्रयास पर हमें गर्व है। गौरतलब है कि PLA ने अरुणाचल प्रदेश के अपर सियांग जिले के जीदो गांव के सत्रह वर्षीय युवा मिराम तारोन का गत अठारह जनवरी को भारतीय सीमा से अपहरण कर लिया था। श्री तारोन की सुरक्षित रिहाई के लिए राज्य के कई संगठन और राजनीतिक दल लगातार अपनी आवाज उठा रहे हैं, उठा रहे थे। भारत तिब्बत सीमा पुलिस आईटीबीपी पूर्वोत्तर सीमा मुख्यालय के आईजी श्याम मेहरोत्रा ने आज राज्य सचिवालय ईटानगर में मुख्यमंत्री पेमा खांडू से मिलकर सैन्य बलों में स्थानीय युवाओं की भर्ती को बढ़ाने पर चर्चा की। मुख्यमंत्री ने कहा कि अरुणाचल प्रदेश के युवाओं ने भारतीय सैन्य बलों में अपनी क्षमता को साबित किया है और मिलिट्री कौशल को जल्द सीख जाते हैं। मुख्यमंत्री ने आईटीबीपी में अरुणाचल प्रदेश के युवाओं की भर्ती को प्राथमिकता देने पर जोर दिया।
राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत देश में अब तक एक सौ तिरसठ करोड़ चौरासी लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। पिछले 24 घंटों में दो लाख छियासी हजार तीन सौ चौरासी कोविड के नए मामले दर्ज किए गए और तीन लाख छह हजार तीन सौ सत्तावन मरीज स्वस्थ हुए। इधर अरुणाचल प्रदेश में बुधवार को कोविड संक्रमण के एक सौ चौरानवे नए मामले सामने आए और 348 रोगी स्वस्थ हुए। राज्य में कोविड के सक्रिय रोगियों की संख्या बढ़कर 3,309 हो गई है। बुधवार को कोरोना जांच के लिए 704 सैंपल एकत्र किए गए। इस दौरान 15 से 18 आयु वर्ग के सिर्फ 40 लाभार्थियों को कोविड टीके की पहली डोज, 18 वर्ष से अधिक आयु के 199 लाभार्थियों को कोविड वैक्सीन की पहली और 170 लोगों को दूसरी डोज लगाई गई। तोमो रिबा स्वास्थ्य एवं चिकित्सा विज्ञान संस्थान ट्रिम्स नाहरलगुन के chief medical superintendent doctor Dukhum Raina ने कहा है कि राज्य सरकार की सहायता से कोविड की तीसरी लहर से निपटने के लिए ट्रिम्स और राज्य के अन्य कोविड डेडिकेटेड अस्पतालों और हेल्थ सेंटर्स में मेडिकल ऑक्सीजन और दवाओं की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए जरूरी कदम उठाए गए हैं।
थर्ड वे में देखा गया कि इन्फेक्शन काफ़ी है, इन्फेक्शन हो रहा है in spite of taking two doses of vaccination. ये डीसीएच खुला है और इसमें हमारा मेडिकल कॉलेज होने के वजह से काफ़ी स्पेशलिस्ट लोग है, तो डिस्ट्रिक्ट से सब लोग आ रहा है, वेस्ट कामेंग से आ रहा है, आपका सियांग से आ रहा है, तो दूर दूर से पेशेंट यहाँ में आता है। थर्ड वेव पहुँच गया। थर्ड वेव में हम लोग का गवर्नमेंट ने काफ़ी हेल्प किया है, government of Arunachal Pradesh, specially I like to thanks हमारा ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर को, सेक्रेटरी को, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हेल्थ को और हमारा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर को and chief secretary also include. Government ने काफ़ी स्टेप उठाया है, मैन पावर भी दिया है, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंस्ट्रूमेंट इक्विपमेंट में भी और स्पेशली ऑक्सीजन का हम लोग का P S A plant six hundred L P M का दिया हुआ है और मेडिसिन और जो आपका जो आइटम लगता है, डिस्पोजेबल आइटम लगता है, सब चीज़ है और मेडिसिन भी है।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा है कि विश्व भर में कोविड के 6 करोड़ 80 लाख सक्रिय मामले हैं और प्रतिदिन औसतन करीब 34 लाख नए मामले सामने आ रहे हैं। नई दिल्ली में संवाददाताओं को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भारत में कोविड रिकवरी दर बढ़ी है और तीसरी लहर में हॉस्पिटलाइजेशन कम हो रहा है।
और एक्टिव केसेस की संख्या अगर देखें तो करीब 6.8 crore cases across the world active cases की दृष्टि में आते हैं। पिछले 24 घंटे का यानी कि 25 जनवरी का अगर डेटा देखें तो अप्रॉक्सीमेटली 35.59 लाख रिपोर्ट केसेस विश्व में रिपोर्ट हुए हैं, जो कि इससे पहले के जितने देश विश्व में सर्ज हुए हैं उससे काफ़ी अधिक संख्या में केसेस अभी रिपोर्ट हो रहे हैं। जहां एक स्थायी पर विश्व में काफ़ी अधिक संख्या में केसेस नोट किए जा रहे हैं, वहीं साथ ही कुछ देशों में एक रिड्यूसिंग ट्रेंड इन केसेस भी नोट किया जा रहा है। जैसे कि उदाहरण के रूप में अगर हम देखें तो यूनाइटेड स्टेट्स में जहां 10 जनवरी के समय पर अप्रॉक्सीमेटली 13.7 लाख केसेस एक दिन में रिपोर्ट हुए थे, वह अब कम होकर करीब पाँच लाख पंद्रह हजार केसेस के करीब हो चुके हैं। इसी तरीके से यूनाइटेड किंगडम में जहां 2 लाख के करीब केसेस आए थे 4 जनवरी को, वह घटकर अब चौरानवे हजार के करीब हो चुके हैं। ग्रीस में और इसी तरह साउथ अफ्रीका में अगर आप देखें तो जहां 12 दिसंबर पर एक distinct peak in terms of 37,875 cases note की गई थी, वह अब घटकर करीब 3,197 केसेस हो चुकी है।
अरुणाचल प्रदेश पुलिस की एसआईटी यानी police station crime ISO 9001:2015 प्रमाण पत्र हासिल करने वाला राज्य का पहला पुलिस स्टेशन बन गया है। अरुणाचल प्रदेश के पुलिस महानिदेशक आरपी उपाध्याय ने अपने एक ट्वीट में बताया कि एसआईटी द्वारा जांच में उच्च स्तर की तकनीकों और ऑफिस प्रोसीजर्स का पालन किए जाने के कारण यह गौरव हासिल हुआ है। श्री उपाध्याय ने बुधवार को राज्य पुलिस मुख्यालय में एसआईटी के पुलिस अधीक्षक रोहित राजबीर सिंह और अन्य कर्मियों को सम्मानित किया। वेस्ट सियांग जिले के जनरल अस्पताल आलो में विधायक केंतो जीनी ने बुधवार को तीन डायलिसिस यूनिट का उद्घाटन किया। इस अवसर पर जिला उपायुक्त, जिला परिषद के अध्यक्ष सहित कई अधिकारी मौजूद थे। श्री जीनी ने कहा कि जनरल अस्पताल में लंबे समय से डायलिसिस यूनिट स्थापित करने की मांग पूरी होने से अब किडनी की समस्याओं से जूझ रहे लोगों को सहायता मिलेगी। उन्होंने कहा कि अस्पताल में जल्द ही सीटी स्कैन सहित जरूरी अन्य सुविधाओं का भी विकास किया जाएगा। जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दुबोम बागरा ने बताया कि तीन डायलिसिस यूनिट में प्रतिदिन 15 से 20 रोगियों का डायलिसिस किया जा सकेगा। कृषि मंत्री और स्थानीय विधायक तागे ताकी ने बुधवार को गणतंत्र दिवस के अवसर पर ज्ञाति तक्का जनरल अस्पताल जीरो में डायलिसिस यूनिट सेंटर का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नेशनल डायलिसिस प्रोग्राम के तहत अस्पताल में डायलिसिस सेंटर की स्थापना से किडनी बीमारी से ग्रस्त लोगों को डायलिसिस कराने में मदद मिलेगी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगामी रविवार को सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर आकाशवाणी पर प्रसारित होने वाले अपने मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। यह इस मासिक रेडियो कार्यक्रम की पचासवीं कड़ी होगी। एक ट्वीट में प्रधानमंत्री कार्यालय ने कहा है कि यह कार्यक्रम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की पुण्यतिथि पर उन्हें स्मरण करने के बाद शुरू होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से माई गॉव ओपन फोरम या नमो ऐप के जरिए प्रेरक जीवन की कहानियों और विषयों को साझा करने का आग्रह किया। लोग टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक सात आठ शून्य शून्य डायल करके प्रधानमंत्री के लिए हिंदी या अंग्रेजी में सुझाव रिकॉर्ड करा सकते हैं। फोन लाइनें कल तक खुली रहेगी। एक नौ दो दो पर मिस्ड कॉल और एसएमएस में प्राप्त लिंक से सीधे प्रधानमंत्री को अपने सुझाव दे सकते हैं। रिकॉर्ड किए गए कुछ संदेश कार्यक्रम में भी शामिल किए जाएंगे। पाक्के केसांग जिले के मुख्यालय लेम्मी में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह में जिला उपायुक्त तायक पादो ने राष्ट्रीय ध्वज फहराया। इस अवसर पर स्कूली बच्चों और स्थानीय सांस्कृतिक टोलियों ने लोक नृत्य प्रस्तुत किया। श्री तायक ने कहा कि स्थानीय स्तर पर रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए सरकार की आत्मनिर्भर भारत मिशन के तहत कौशल विकास का प्रशिक्षण देकर उन्हें उद्यम शुरू करने सब्सिडी पर ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। नमसाई में तिहत्तरवां गणतंत्र दिवस उल्लास के साथ मनाया गया। जिला उपायुक्त आर के शर्मा ने ध्वजारोहण किया और लोगों से विकास परियोजनाओं को समय पर पूरा करने के लिए सहयोग करने की अपील की। इस अवसर पर विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय योगदान करने के लिए चयनित व्यक्तियों को सम्मानित किया गया। वेस्ट कामेंग जिले की बोमदिला में गणतंत्र दिवस के अवसर पर जिला उपायुक्त कर्मा लेकी ने तिरंगा फहराया और विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय योगदान के लिए चयनित व्यक्तियों को सम्मानित किया। उन्होंने कहा कि जिले में कोविड महामारी के बावजूद विकास कार्यों और योजनाओं को प्रभावी तरीके से लागू किया जा रहा है। उन्होंने लोगों से कोविड टीका लगवाने की अपील की। ने नागरिक सेवा कार्यक्रम के तहत तवांग जिले के गवर्नमेंट रेसिडेंशियल स्कूल शोक सेन के छात्रों को शिक्षण और खेल सामग्री वितरित किया। सेना अरुणाचल के सीमांत इलाकों में स्वास्थ्य, शिक्षा सहित विभिन्न जरूरतों को पूरा करने में स्थानीय लोगों की मदद करती है। भारत का शानदार स्वाधीनता संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। दूरदर्शन समाचार द्वारा प्रसारित किए जा रहे आज़ादी का सफर में आज हम बात करेंगे स्वतंत्रता सेनानी रामास्वामी वेंकटरमन के बारे में।
आज की कड़ी में हम स्वतंत्रता सेनानी और भारत के आठवें राष्ट्रपति रामास्वामी वेंकटरमण को याद करते हैं। 27 जनवरी 2009 को उनका निधन हो गया था। छोटी सी आयु में ही वे देश के स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हो गए थे और उन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन में भी भाग लिया था।
वेंकट रमन का जन्म 4 दिसंबर 1910 को मद्रास प्रेसिडेंसी के तंजौर जिले के राजामदम गांव में हुआ था। उन्होंने मद्रास विश्वविद्यालय में कानून की शिक्षा प्राप्त की और 1935 में मद्रास उच्च न्यायालय तथा भारत के उच्चतम न्यायालय में वकालत की।
वकालत करने के साथ साथ वे देश के स्वतंत्रता आंदोलन में भी भाग लेते। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में उनकी सक्रिय भागीदारी के कारण उन्हें भारत रक्षा नियमों के तहत दो साल के लिए हिरासत में रखा गया। इस दौरान कानून में उनकी रुचि लगातार बनी रही।
1946 में जब ब्रिटिश साम्राज्य से भारतीय हाथों में सत्ता का हस्तांतरण नजदीक था, भारत सरकार ने वेंकट रमन को मलाया और सिंगापुर में जापानी कब्जे के दौरान सहयोग के अपराधों के आरोप में भारतीय नागरिकों के बचाव के लिए इन देशों में भेजे गए वकीलों के पैनल में शामिल किया। उन्होंने भारत के संविधान का मसौदा तैयार करने में भी मदद की, जिसे 1950 में लागू किया गया।
वेंकटरमण उस संसदीय दल का अभिन्न अंग थे जिसने 1950 और उन्नीस सौ बावन के बीच की अवधि के दौरान भारत की प्रांतीय संसद को फिर से डिजाइन किया। 1950 में वे भारत के अंतरिम संसद और उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सत्तावन तक पहली संसद के लिए चुने गए। उन्नीस सौ सत्तावन में वे फिर से संसद के लिए चुने गए। वेंकटरमण ने एक मंत्री के रूप में मद्रास राज्य सरकार में शामिल होने के लिए लोकसभा सीट से इस्तीफा दे दिया।
वेंकट रमन ने उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक उद्योग, श्रम, सहकारिता, बिजली, परिवहन और वाणिज्यिक करों के विभाग का दायित्व संभाला। इस दौरान वे उच्च सदन अर्थात मद्रास विधान परिषद के नेता भी रहे। वेंकट रमन को उन्नीस सौ सड़सठ में केंद्रीय योजना आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था और उन्हें उद्योग, श्रम, बिजली, परिवहन, संचार और रेलवे के विषय सौंपे गए थे।
उन्होंने 1971 तक ये पद संभाले। 1977 में वेंकटरमण मद्रास दक्षिण निर्वाचन क्षेत्र से लोकसभा के लिए चुने गए और लोक लेखा समिति में अध्यक्ष तथा विपक्षी सांसद के रूप में अपनी सेवाएं दी।
Arunachal Samachar के आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, हमेशा मास्क लगाएं, बार बार हाथ धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को मानें। कोरोना महामारी से बचाव के लिए आपका वैक्सीन लगवाना भी जरूरी है। अगर आप वैक्सीन लगवाने के पात्र हैं तो जरूर लगवाएं। हम कल फिर हाजिर होंगे अरुणाचल और देश दुनिया की खबरों के साथ। चलते चलते आपको बता दें कि आप Arunachal Samachar हमारे YouTube channel DD News Arunachal पर भी देख सकते हैं। देखते रहिए अरुण प्रभा। नमस्कार।